नमस्कार, मैं हूं Anju Pankaj. बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। एक तरफ दिल्ली के कट्टर ईमानदार सीएम arvind kejriwal जो तिहाड़ जेल में बंद है, वो टकटकी लगाकर 3 मई की तरफ देख रहे हैं। उन्हें लग रहा है कि क्या पता 3 मई को supreme court में कोई चमत्कार हो जाए, क्योंकि 3 मई को ईडी ने अपना जवाब supreme court के सामने रखना है और arvind kejriwal राग अलाप रहे हैं कि उन्हें तो अवैध तरीके से गिरफ्तार किया गया है, टाइमिंग खराब है, चुनावी प्रक्रिया शुरू होने से एक दिन पहले उन्हें गिरफ्तार किया गया है जो बहुत गलत है। चार-चार लोगों की गवाही के आधार पर उन्हें गिरफ्तार किया गया है, लेकिन उन लोगों की गवाही पर भरोसा कैसे किया ईडी ने, इस पर सवाल उठा रहे हैं। और दूसरी तरफ उनका पूर्व डिप्टी सीएम manish sisodia वो भी एड़ी चोटी का जोर लगा रहा है कि किसी ना किसी तरीके से रेगुलर बेल मिल जाए या अंतरिम जमानत मिल जाए। लेकिन मंगलवार को सिसोदिया को जोरदार झटका लगा था राउज एवेन्यू कोर्ट से, जब उनकी जमानत याचिका खारिज हो गई थी। बुधवार को उस जमानत याचिका के खारिज होने के कारण सामने आए हैं जब अदालत से ऑर्डर जारी हुआ तो पता चला है कि सिसोदिया ने इस आधार पर जमानत मांगी थी। अपनी याचिका में यह कहा था कि ट्रायल में देरी हो रही है, कछुए की रफ्तार से मामले की जांच आगे बढ़ रही है, ऐसे में वो जमानत के हकदार हैं। और शायद ये दलील सिसोदिया ने इसलिए दी थी क्योंकि 30 अक्टूबर को जब supreme court ने सिसोदिया की जमानत याचिका खारिज की थी, उस वक्त जस्टिस संजीव खन्ना की तरफ से कहा गया था कि अगर ट्रायल में देरी होती है तो 3 महीने के बाद वो अदालत का दरवाजा खटखटा सकते हैं जमानत के लिए। उस वक्त जस्टिस संजीव खन्ना ने ईडी को भी कहा था कि वो जल्द से जल्द ट्रायल कोर्ट में इस मामले की सुनवाई शुरू करें। और राउज एवेन्यू कोर्ट ने अपने ऑर्डर में कहा है कि ट्रायल में देरी ईडी या सीबीआई की वजह से नहीं हो रही है, manish sisodia की वजह से हो रही है, उन जैसे बाकी आरोपियों की वजह से हो रही है, क्योंकि वो बिना सिर पैर की याचिकाएं, एप्लीकेशंस अदालत में दायर कर देते हैं। और जब कोई आरोपी कोई याचिका दायर करेगा अदालत में तो अदालत को सीबीआई या ईडी से जवाब मांगना पड़ता है। फिर मामला ट्रायल से हटकर इन याचिकाओं की सुनवाई की तरफ चला जाता है, सारा समय वहां पर लग जाता है। ऐसे में ट्रायल शुरू हो तो कैसे शुरू हो? और समझने की जरूरत है कि ये सब कुछ बहुत सुनियोजित तरीके से हो रहा है। पिछले साल 30 अक्टूबर को जब सिसोदिया की जमानत याचिका खारिज हुई थी, उसके बाद निचली अदालत में लगभग सारे आरोपियों के वकीलों ने अलग-अलग याचिकाएं दायर की थी। तब जस्टिस नागपाल हुआ करते थे, उन्होंने सीधे-सीधे कहा था कि इस तरह की याचिकाएं सिर्फ ट्रायल को डिले करने के लिए डाली जा रही हैं।
और किस तरह की याचिकाएं थी, कई बार तो यहां तक याचिकाएं डाली गई कि उनको जो सॉफ्ट कॉपी ईडी या सीबीआई ने दी है चार्जशीट की, उसकी हार्ड कॉपी चाहिए। अगर हार्ड कॉपी दी गई थी जांच एजेंसी की तरफ से तो उनके वकीलों की तरफ से ऐसी याचिकाएं लगाई गई कि उनको तो हार्ड कॉपी जो दी गई है वो सिलसिलेवार तरीके से कागज नहीं लगाए गए हैं, इसलिए नए तरीके से उनको सारे दस्तावेज मुहैया करवाए जाए जो सिलसिलेवार तरीके से लगे हों। तो इस तरह की याचिकाएं डाली गई और ये सारी की सारी सिर्फ इसलिए डाली गई ताकि ट्रायल में देरी हो। और फिर सिसोदिया ने तो यहां पर एक बार फिर अपनी पत्नी की बीमारी का कार्ड भी खेला, कहा कि उनकी पत्नी बहुत बीमार है, उनकी देखभाल करने वाला कोई नहीं है। तो अदालत ने सिसोदिया की पत्नी की बीमारी से जुड़े सारे दस्तावेज भी देखे और फिर कहा कि उनकी पत्नी तो बहुत लंबे समय से बीमार है और उनके घर में उनका बेटा है जो अपनी मां की देखभाल कर सकता है। तो यानी कि एक बार फिर से साम दाम दंड भेद, सारे इमोशनल कार्ड खेलने की कोशिश की सिसोदिया ने, लेकिन इसके बावजूद उनको जमानत नहीं मिली, जो अपने आप में ये दर्शाता है कि उनके खिलाफ ईडी और सीबीआई के पास कितने पुख्ता सबूत हैं। जज कावेरी बावेजा ने तो यहां तक कहा कि जब जांच पड़ताल इस स्तर तक पहुंच गई है तो फिर सिसोदिया को ना रेगुलर बेल दी जा सकती है, ना अंतरिम बेल दी जा सकती है। और इस स्तर से मतलब समझने की जरूरत है, क्योंकि अब जो मास्टरमाइंड माना जाता है नई आबकारी पॉलिसी का, ईडी कहती है कि arvind kejriwal के दिमाग की उपज थी नई आबकारी पॉलिसी। तो जो तिकड़ी है kkavita, सिसोदिया और arvind kejriwal की, तीनों के तीनों इस वक्त ईडी की गिरफ्त में है। तो ऐसे में जांच जब इस स्तर तक पहुंच गई है कि इन तीनों से पूछताछ हो रही है और मामला अब ट्रायल की तरफ बढ़ रहा है, तो सिसोदिया को जमानत नहीं दी जा सकती। और सिसोदिया शायद ये कोशिश कर रहे थे कि अगर एक बार ट्रायल शुरू हो जाएगा फिर तो उनको जमानत मिलने से रही, इसलिए वो चाह रहे थे कि उन्हें येन केन प्रकारेण जमानत मिल जाए तो शायद बात बन जाए। हो सकता है कि उनको लग रहा हो कि जैसे जेल के ताले टूटे, sanjay singh छूटे, वैसे वो भी छूट जाए, लेकिन उनके लिए ऐसा लग रहा है कि दिल्ली अभी बहुत दूर है। और दूसरी तरफ आप देखिए कि आम आदमी पार्टी में क्या कुछ हो रहा है। आम आदमी पार्टी वो पार्टी है जो झूठे नैरेटिव सेट करने के लिए जानी जाती है। जब से arvind kejriwal गिरफ्तार हुए हैं, हर रोज आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता, नेता, मंत्री एक नया नया मुद्दा मीडिया में उछाल देते हैं। arvind kejriwal को चर्चा में बनाए रखने के लिए उनसे जुड़ा कोई ना कोई मुद्दा वो मीडिया के सामने रख देते हैं और उस पर राजनीति करते हैं। अब ये कहा जा रहा है कि तिहाड़ जेल में arvind kejriwal को मारने की कोशिश हो रही है, उनकी जान लेना चाहती है मोदी सरकार। लेकिन इस बार आम आदमी पार्टी को करारा जवाब दिया है गृह मंत्री amit shah ने। उन्होंने सीधे सीधे कहा कि दिल्ली सरकार के अंडर आती है तिहाड़ जेल, यानी कि वहां का सारा प्रशासन आम आदमी पार्टी की सरकार के कहने पर ही काम करता है। तो क्या ये माना जाए कि दिल्ली की सरकार ही arvind kejriwal की जान लेना चाहती है? तो ये तो बहुत ही चिंता की बात है। अगर आम आदमी पार्टी की सरकार केंद्रीय गृह मंत्रालय को कोई चिट्ठी लिखेगी इस बाबत तो जांच पड़ताल करवा सकते हैं। लेकिन आम आदमी पार्टी के नेता तो सिर्फ आरोप लगाने के लिए जाने जाते हैं। वो सिर्फ वो आरोप लगाते हैं जिनसे कि एक सिंपैथी पैदा हो सके, जिससे कि एक फेक नैरेटिव सेट हो सके, जिससे कि सिर्फ उनकी राजनीति की दुकान चलती रहे। इसके आगे वो कुछ नहीं चाहते। वरना आप देखिए, आतिशी सिंह ने और arvind kejriwal ने करीब करीब दो महीने पहले आरोप लगाया था कि BJP उनके 21 विधायकों को खरीदने के चक्कर में है और सात विधायकों को 25-25 करोड़ रुपए ऑफर किए गए हैं। arvind kejriwal ने एक्स पर एक लंबा चौड़ा पोस्ट लिखा था। दो दिन के बाद आतिशी सिंह ने उस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। BJP पर आरोप लगाए गए थे कि उनकी सरकार को गिराना चाहती है BJP, उनके विधायकों को खरीद रही है। तब BJP की तरफ से सवाल उठाया गया था कि अगर उनके विधायकों को खरीदने की कोशिश कर रही है BJP तो पहले तो वो नाम बताएं उन नेताओं के, और दूसरे उन्हें दिल्ली पुलिस में एफआईआर दर्ज करवानी चाहिए और BJP के खिलाफ मामला दर्ज करवाना चाहिए। लेकिन तब आम आदमी पार्टी ने ऐसा कुछ नहीं किया। उल्टे BJP की शिकायत पर दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच ने आतिशी सिंह और केजरीवाल को नोटिस भेजा था। तीन दिन के अंदर उस नोटिस का जवाब देना था क्राइम ब्रांच को, लेकिन वो दिन और आज का दिन अभी तक सबूत नहीं दिए गए हैं क्राइम ब्रांच को आतिशी सिंह और केजरीवाल की तरफ से कि किस आधार पर उन्होंने BJP के नेताओं पर यह आरोप लगाया था। अगर सबूत थे आतिशी सिंह के पास या केजरीवाल के पास तो क्यों क्राइम ब्रांच को सबूत मुहैया नहीं करवाए गए? और फिर उसके बाद आतिशी सिंह ने यह आरोप लगाया था कि ईडी तो raghav chadha को गिरफ्तार कर सकती है, उनको गिरफ्तार कर सकती है, सौरभ भारद्वाज को गिरफ्तार कर सकती है, दुर्गेश पाठक को गिरफ्तार कर सकती है। तब आतिशी सिंह ने यह भी कहा था मीडिया के सामने कि BJP के एक नेता ने उन्हें ये कहा है कि अगर वो अपनी राजनीति की दुकान को बचा कर रखना चाहती हैं, अपने राजनीतिक करियर को बचा कर रखना चाहती हैं, तो उन्हें BJP में शामिल हो जाना चाहिए। उस वक्त भी BJP ने सवाल उठाए थे कि आतिशी सिंह किस आधार पर BJP पर ये आरोप लगा रही हैं। अगर उनके पास सबूत है तो नाम बताएं कि BJP के किस नेता ने उनसे कहा कि वो BJP में आ जाएं। तब आतिशी सिंह की तरफ से कहा गया था कि उनके बहुत ही करीबी के घर पर BJP के नेता ने मैसेज भिजवाया था, यानी कि तब भी हवा हवाई बातें कर रही थी आतिशी सिंह, बिना सिर पैर के आरोप लगा रही थी। अगर उनके पास सबूत थे तो उनको उस वक्त सबूत सामने रखने चाहिए थे मीडिया के। और फिर उस वक्त चुनाव आयोग की तरफ से उन्हें एक नोटिस भेजा गया था कि किस आधार पर उन्होंने BJP पर यह आरोप लगाया है। उस नोटिस का भी आज तक आतिशी सिंह ने जवाब नहीं दिया है, जिसके बाद BJP ने आतिशी सिंह और केजरीवाल के खिलाफ मानहानि का केस दर्ज करवाया है।
तो समझने वाली बात यह है कि आदतन Atishi Singh और आम आदमी पार्टी के बाकी नेता सिर्फ आरोप लगाते हैं, उनके आरोपों में कहीं कोई दम नहीं होता, उनके पास कोई सबूत नहीं होते, वो सिर्फ हवा हवाई बातें करते हैं। और आतिशी सिंह भी ये आरोप लगा चुकी हैं कि arvind kejriwal की जान को खतरा है तिहाड़ जेल में। sanjay singh ने तो जब उनको गिरफ्तार किया था पिछले साल 4 अक्टूबर को ईडी की टीम ने, उसके अगले दिन जब उनको राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश किया गया था, उसी दिन उन्होंने शोर मचा दिया था कि उनको ईडी ने जान से मारने की कोशिश की। उनका कहना था ऊपर से आदेश आ रहा है। जब sanjay singh को ईडी के मुख्यालय से कहीं और शिफ्ट करने की बात हो रही थी तब उन्होंने शोर मचाया था। उनके आरोपों में भी कहीं कोई सबूत नहीं था, सिर्फ हवाबाजी कर रहे थे। उसके बाद वो कितने महीने तिहाड़ जेल में रहकर आए, क्या हुआ उनको, उनकी जान को कहीं कोई खतरा हुआ? उसके बाद तो उन्होंने कहीं किसी अदालत में ये बात नहीं उठाई। तो यानी कि वो भी सिर्फ झूठे आरोप लगा रहे थे। आतिशी सिंह ने तो यहां तक आरोप लगाए थे प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कि ईडी की टीम गवाहों के साथ मारपिटाई करती है, एक गवाह से झूठी गवाही हासिल करने के लिए ईडी के अधिकारियों ने उसके साथ इतनी मारपिटाई की कि उसके कान का पर्दा फट गया। तो अगर ऐसा कोई गवाह था आतिशी के पास जिसके कान का पर्दा फट गया था, आतिशी को उसको मीडिया के सामने रखना चाहिए था, बताना चाहिए था कि ये फलाना शख्स है जिसको ईडी के अधिकारियों ने इतना मारा कि इसके कान का पर्दा फट गया। लेकिन तब आतिशी की तरफ से कहा गया था कि समय आने पर वो उस गवाह को मीडिया के सामने पेश करेंगी। तो क्या अभी तक समय नहीं आया? यहां गौर करने वाली बात यह है कि आतिशी सिंह ने ईडी के अधिकारियों पर भी आरोप लगाए थे। ये आरोप लगाए थे कि कुछ गवाहों की गवाही की ऑडियो और वीडियो दोनों रिकॉर्डिंग्स को ईडी के अधिकारियों ने डिलीट कर दिया था, और ये वो गवाह थे जो ईडी के अधिकारियों के हिसाब से गवाही नहीं दे रहे थे, क्योंकि ये आरोप लगाया गया था कि ईडी के अधिकारी जोर जबरदस्ती से मनमाफिक तरीके से गवाहों से गवाही देने के लिए कहते हैं, किसी न किसी को फंसाने के लिए गवाही देने को कहते हैं। इसलिए जब उन गवाहों ने ईडी के अधिकारियों के हिसाब से गवाही नहीं दी तो उनके ऑडियो और वीडियो दोनों डिलीट कर दिए गए। जबकि ईडी की तरफ से ही सफाई आई थी कि ऐसा कुछ नहीं किया गया है, ईडी जब भी पूछताछ करती है ऑन कैमरा पूछताछ करती है और पूरे ऑफिस में सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं, किसी से जोर जबरदस्ती का सवाल ही नहीं उठता। तब ईडी ने यह भी कहा था कि वो आतिशी सिंह को नोटिस भेजेंगे, उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेंगे, लेकिन आज तक इस मामले में कुछ नहीं हुआ। और तब भी आतिशी से ये पूछा गया था कि इस बारे में उनके पास सबूत क्या है, क्या कोई ऐसा गवाह है जिसने ये बताया हो कि उसके साथ ऐसा किया गया है?
लेकिन उस वक्त भी आतिशी के आरोप सिर्फ हवा हवाई ही साबित हुए। sanjay singh ने भी ईडी पर आरोप लगाए थे कि गवाहों के साथ मारपिटाई हो रही है, लेकिन sanjay singh भी आज तक सबूत पेश नहीं कर पाए कि किन किन के साथ मारपिटाई हुई। यहां तक उन्होंने कहा था कि बहुत सारे गवाहों को कहा गया है कि उनकी बेटी कॉलेज जाती है, देख लेंगे, उनके परिवार को देख लेंगे, लेकिन एक भी गवाह को सामने लाकर मीडिया के सामने नहीं रख पाए ये लोग। तो इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब यही हुआ कि सिर्फ आरोप लगाते हैं और आरोपों के पीछे कोई आधार ही नहीं होता, इसलिए हवा हवाई बातें करते हैं मीडिया में बैठकर, और जब मानहानि का केस दर्ज हो जाता है या नोटिस जारी हो जाता है तो पतली गली से भाग निकलते हैं। manish sisodia, जब उनको सीबीआई ने समन भेजा था तो उन्होंने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि उन्हें BJP के नेताओं ने कहा है कि वो BJP में शामिल हो जाएं। उस वक्त भी उनसे पूछा गया था कि सबूत क्या है, क्या उनके पास कोई रिकॉर्डिंग है, नाम तो बताएं कि BJP के किस नेता ने उन्हें ऑफर किया है। तो उनका कहना था कि जब समय आएगा तो वो सबूत सबके सामने रखेंगे, उनके पास फोन रिकॉर्डिंग है। लेकिन सोचिए, उसके बाद 26 फरवरी को पिछले साल सिसोदिया गिरफ्तार हो गए। आज तक 15 महीने हो गए हैं उनको तिहाड़ जेल में। आज तक वो समय नहीं आया कि वो उस रिकॉर्डिंग को पब्लिक डोमेन में रखे। अगर वो तिहाड़ जेल में पहुंच गए थे तो उनकी पार्टी के बाकी नेता ये काम कर सकते थे, लेकिन वो रिकॉर्डिंग होती, वो सबूत होता, तब तो मीडिया के सामने रखते। वो भी हवा हवाई बातें कर रहे थे। जब जब कोई आरोप लगता है आम आदमी पार्टी के नेताओं पर तो उनके लिए सबसे आसान होता है ये कहना कि उन्हें तो BJP अपने पास बुला रही है, BJP कह रही है कि हमारी पार्टी में आ जाओ, केजरीवाल की सरकार गिरा दो। बिना सिर पैर के आरोप लगाना आम आदमी पार्टी के नेताओं की फितरत बन चुका है। आतिशी सिंह को चुनाव आयोग के नोटिस का जवाब देना चाहिए था, क्यों आज तक उन्होंने उस नोटिस का जवाब नहीं दिया? और अब जब उनके खिलाफ मानहानि का केस दर्ज हो गया है तब वो बच नहीं पाएंगी। अब उनको बताना पड़ेगा कि किस आधार पर उन्होंने ये आरोप लगाए, या फिर हो सकता है कि वो arvind kejriwal की तरह काम करें, जैसे arvind kejriwal 2011-12 में यूपीए सरकार के किसी भी मंत्री, किसी भी नेता पर, किसी भी अधिकारी पर भ्रष्टाचार के आरोप लगा देते थे। उस वक्त उन्होंने BJP नेता अरुण जेटली पर आरोप लगाए, नितिन गडकरी पर आरोप लगाए, कपिल सिब्बल पर आरोप लगाए, और जब उन सब ने उन्हें मानहानि के केस में अदालत में घसीटा तो arvind kejriwal ने माफी मांग ली, पतली गली से निकल गए। तो हो सकता है कि आतिशी भी यही सब करे, क्योंकि सबूत अगर उनके पास होते तो वो बड़े आराम से उन सबूतों को मीडिया के सामने रख सकती थी, लेकिन अब वो फंस गई हैं।
अब या तो उनको सबूत सामने रखने होंगे या फिर आरोप लगाने के लिए माफी मांगनी पड़ेगी, झूठ बोलने के लिए माफी मांगनी पड़ेगी। लेकिन दिलचस्प यह है कि आम आदमी पार्टी जब झूठ बोलती है तो उसके सारे के सारे नेता एक सुर में एक जैसी बात बोलते हैं और आजकल वो सिर्फ और सिर्फ arvind kejriwal को चर्चा में बनाए रखने के लिए अनाप शनाप बोल रहे हैं, झूठे नैरेटिव सेट करने की कोशिश कर रहे हैं। और उसी में ये सब भी है कि arvind kejriwal की जान को खतरा है, जबकि एक दिन पहले bhagwant mann तिहाड़ जेल में arvind kejriwal से मिलकर आए तो उनका कहना था बिल्कुल ठीक है, सेहतमंद है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, अब तो उनको इंसुलिन भी मिल रहा है। तो जब सब कुछ ठीक है, तिहाड़ जेल आपकी सरकार के अंडर आती है, तो फिर वहां पर arvind kejriwal की जान को खतरा किससे है? sanjay singh भी चिल्ला रहे थे पिछले हफ्ते कि तिहाड़ जेल में बड़े खूंखार अपराधी रहते हैं, वहां पर तो गैंग वॉर होता रहता है, arvind kejriwal की जान को खतरा है। अरे भाई, तिहाड़ जेल में arvind kejriwal जिस बैरक में है वहां कोई नहीं आ सकता, पहरा है उनके चारों तरफ, तो किस बात का डर है? लेकिन ये सारे नैरेटिव भी इसलिए सेट किए जाते हैं ताकि जनता के बीच एक सहानुभूति बने arvind kejriwal के लिए कि देखिए उनकी जान को खतरा है तिहाड़ जेल में भी, और वो तो जब भी कोई आम आदमी पार्टी का नेता उनसे मिलने जाता है तो किसानों के बारे में पूछते हैं, पानी के बारे में पूछते हैं, सीवेज के बारे में पूछते हैं, स्कूली बच्चों को किताबें मिली या नहीं मिली इसके बारे में पूछते हैं, और उनकी जान को खतरा है। और फिर कोशिश कहीं ना कहीं ये होती है कि इसी आधार पर arvind kejriwal को शायद जमानत मिल जाए, मेडिकल ग्राउंड्स पर तो नहीं मिल पाई, तो जान को खतरा है ये इतना फैला दो कि इसी आधार पर जमानत मिल जाए। सिर्फ और सिर्फ इसलिए सब कुछ हो रहा है। लेकिन अब देखना दिलचस्प होगा कि मानहानि केस में Atishi Singh क्या करती हैं। अब वो झूठे आरोपों के लिए माफी मांगेंगी या फिर कानूनी कार्रवाई का सामना करेंगी। लेकिन इतना तय है कि वो अब अपने इन्हीं झूठों के चलते बुरी तरह से फंस गई हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो कृपया इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरे चैनल को अपना पूरा सहयोग दें। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। भारत माता की जय हो। वंदे मातरम और जय श्री राम।